UP में का बा neha singh rathore इस वक्त मेरे साथ हैं और उनके हाथ में एक ये नोटिस का पर्चा दिखाई दे रहा है मुझे। नेहा, पहला सवाल कि का बा क्या है ये?
<laughs> देखिए, ये तो नोटिस है।
हाँ।
और अ, कल जो है अ, कानपुर देहात की पुलिस टीम यहाँ दिल्ली आई हुई थी और ये मुझे नोटिस थमाया है।
हम्म।
और इसमें आप भी देख रही होंगी, बाकी Twitter के माध्यम से भी लोग काफ़ी इसको शेयर भी कर रहे हैं, जिसमें ये लिखा हुआ है कि मेरा गीत UP में का बा सीजन टू जो है उसकी वजह से समाज में वैमनस्यता फैल रही है और आ, मैंने सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश करी है, तनावपूर्ण माहौल बनाने की कोशिश करी है, तो इसी वजह से मुझे ये नोटिस मिला है। तो इससे पहले दो दिन पहले अंबेडकर नगर, जहाँ पे मेरा ससुराल है, वहाँ पे कानपुर देहात की पुलिस टीम पूरी लद के गई थी, एकदम जैसे लग रहा था बारात लगाने जा रही है टाइप, जैसे बहुत बड़ा एक क्रिमिनल को पकड़ने जाते होंगे लोग, मतलब
ऐसा कौन सा गाना आपने गा दिया सीजन टू आया कि ऐसे लग गया उनको कि नहीं भाई अब नोटिस देना बहुत जरूरी है क्योंकि ये तो भाई समाज को गलत दिशा में ले जा रही हैं।
बिल्कुल ला दो तो मैं उसको सुनाती हूँ। हाँ, अभी वो एक्चुअली मेरे पास है नहीं, छू गए हैं लेने।
हाँ, ठीक है। अ, मुझे लेकिन ये बताइए, ये ऐसा और ये पहली बार कोई आरोप मुझे नहीं लग रहा लगे हुए हैं, कई बार ऐसे लगे हुए हैं, तो जानबूझ के करती हैं आप ऐसा?
हाँ। नहीं भाई, मैं क्यों जानबूझ के करूंगी? ये बड़ा अजीब सा सवाल आपने पूछ दिया। जानबूझ के तो वो लोग करते हैं। हाँ। मैं कहती हूँ हमेशा से कि मैं लोक गायिका हूँ और मेरी एक जिम्मेदारी है। जैसे आपकी जिम्मेदारी है ना, आप सुबह सुबह आ गई हैं हमसे सवाल पूछने, क्योंकि आपने समझा होगा ना कि हाँ मतलब ये सारी चीजें, कुछ घटना हो रही है, उस पर बात करना जरूरी है, खबर दिखाना जरूरी है। आप अपनी जिम्मेदारी का अगर निर्वहन कर रहे हैं, हम भी अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन कर रहे हैं। मैंने समाज में लोगों से एक वादा किया हुआ है, एक कमिटमेंट है कि भैया आपके साथ बुरा होगा, आपके साथ अन्याय होगा, या फिर आपके साथ जो कुछ भी होगा अच्छा भला, मैं आपके साथ हूँ, मेरे गीत आपके साथ है, मेरे मेरे बोल आपके साथ है, मैं गीत लिखती और गाती हूँ, तो मैंने उनको वादा किया हुआ है, तो मैं वही काम कर रही हूँ। और ऐसा नहीं कि मैंने पहली बार गाया है UP में का बा, उससे पहले भी मैंने गाया था, तो बहुत सारे जो है ट्रोल करने वाले लोग, धमकी देने वाले लोग उस टाइम पे भी आए।
नेहा, अभी आप ना एक शब्द बोल रही हैं और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट शब्द बोल रही हैं, कमिटमेंट। कमिटमेंट हम किसी से करते हैं तो ताउम्र निभाने की कोशिश करते हैं। आप बोल रही हैं आपने जनता से कमिटमेंट किया कि आप सही के साथ रहेंगी। आज आपको इस वक्त जब नोटिस आ चुका है, आप दिल्ली में हैं, आप बोल रही हैं अंबेडकर नगर आपका जो घर है वहां पर भी जो पुलिस है वो गई थी, कमिटमेंट आज कितना मुश्किल लग रहा है?
नहीं नहीं, देखिए मुझे शुरू के दिन से ही पता था जिस तरह के गीत मैं लिख रही हूँ, गा रही हूँ, तो ऐसा कुछ नहीं है कि मैं कोई नशे में थी और एक दिन आई और मैंने कुछ गाना शुरू कर दिया या ये एक कोई पागलपन सा था, ऐसा कुछ नहीं है। मैं शुरू के दिन से ही मुझे पता था कि हाँ इस तरह की चुनौतियों का सामना मुझे करना पड़ सकता। देखिए मेरे पास दो रास्ते थे, एक वो सरकार के गुणगान करने वाला, वो भी रास्ता मेरे पास था, मैं गीत लिखती हूँ और गाती हूँ तो मैं वो गीत भी तो लिख ही सकती हूँ ना, पर मैंने वो नहीं चुना। मैंने बेरोजगारी, महंगाई और इन सारे मुद्दों के गीत लिखे, तो ऐसा नहीं है कि मुझे आइडिया नहीं था कि ऐसा चीजें होंगी।
लेकिन इस तरह से होंगी कि पहले ससुराल पहुंच जाना, फिर वहां से बात न बनी तो दिल्ली पहुंच जाना, मतलब ये कुछ ज्यादा हो रहा। ऊपर से मेरे गीत आपने भी सुने होंगे, लोग भी सुने होंगे, ऐसा उसमें क्या है भैया कि आपको लगता है कि बहुत बड़ी बात कह दी है मैंने?
हम्म हम्म हम्म।
तो
जिस गाने पे नोटिस आया है मैं उस गाने को जरा सुनना चाहूंगी और चाहूंगी जो हमारे दर्शक हैं वो भी सुने कि आखिर वो कौन सा गाना सीजन टू काबा आया जिससे लेकर के नेहा के पास में नोटिस आ गया है।
हम्म हाँ हाँ हम्म हम्म, मैं वो गीत सुनाती हूँ, बाकी आ, लोग तो सुने भी होंगे। हिमांशु, इसका पासवर्ड क्या है? खोल दो सर।
एक बार बताइए।
हम्म
और ये जो नोटिस है, इस नोटिस में क्योंकि ये है कि सवाल जवाब किए गए हैं, तो मैं जरा इसको पढ़ना चाहूंगी।
हाँ जी, हाँ जी।
तो ये जो वीडियो है उसमें ये पहला जो पॉइंट आपको जो नजर आएगा उसमें यह है क्या वीडियो में आप स्वयं हैं अथवा नहीं, तो आप स्वयं हैं अथवा नहीं।
नहीं, ये तो आप बताएंगी स्वयं हूँ अथवा नहीं। और बात वो रही, ये जो है सवाल भी बड़ा ट्रिकी तरीके से पूछा गया है कि मैं हूँ या नहीं, इसमें इसमें भी अथवा है या नहीं।
हाँ। हम्म
मतलब आप समझ रहे हैं कि मैं हाँ हाँ बोलूँ या ना ना बोलूँ, कहीं से भी बोलूँ तो ये मुझे फंसाने का काम कर सकते हैं। तो हालांकि मैंने मेरे वकील से भी बात करना शुरू कर दिया है, तो मैं अभी कुछ भी नहीं बोलूंगी और कोई जवाब मैं नहीं देने वाली हूँ नोटिस का। वो मेरे वकील जैसा बताएंगे मैं वैसा ही बोलूंगी। तो आप भी देखिए ना कितना कितना तरीके से सवाल पूछा गया है आपको फंसाने के लिए। बाकी आपने कहा UP में काबा की दो लाइन सीजन टू मैं सुना देती हूँ।
सीजन सीजन टू
अरे बाबा के दरबार बा, ढहत घर बार बा, माई बेटी के आग में झोंकत यूपी सरकार बा। का बा UP में का बा? अरे बाबा के डीएम त बड़ी रंगबाज बा, कानपुर देहात में ले आइल राम राज बा, बुलडोजर से रौंदत दीक्षित के घरवा आज बा, अरे यही बुलडोजरवा पे बाबा के नाज बा। का बा UP में का बा? कलेक्टर ठुमके बाज बा, सटकल ओकर मिजाज बा, अधिकारी भइले बेलगाम मनमानी के रिवाज बा। का बा UP में का बा? अरे गरीबन के मड़ई फुकवादा गुर्बत के इलाज बा, लोकतंत्र के नाम पे भैया भइल कोढ़ में खाज बा। का बा? अरे आग लगी त हिंदू जरिहे जरिहे मुसलमान बा, ए बाबा एह जाना खाली अब्दुल के मकान बा। का बा UP में का बा? अब आप बताइए कि इस गाने में ऐसा का बा कि पुलिस की पूरी टीम ऐसे लद के आ गई।
ये यही मैं आपसे पूछ रही हूँ कि ऐसा का बा इस गाने में, आपको क्या लग रहा है, ऐसा कौन सा शब्द है आपका जो, जो मतलब ये लग रहा है कि समाज को गलत दिशा में ले जा रहा है?
हाँ। एक भी शब्द नहीं। अगर ऐसा मुझे लगता तो मैं पहले तो लिखती और गाती ही नहीं।
हम्म
मैं क्यों समाज में इस तरह का माहौल पैदा करना चाहूंगी? ऐसा एक भी शब्द नहीं है। और मैं तो चाहूंगी कि लोग भी बताएं कि अगर मुझसे कुछ गलती हुई है तो आप लोग बताएं कि कौन सा ऐसा शब्द है जो आपको लगता है कि हाँ नेहा तुमने ये चीज लिख करके गलत कर दिया, क्योंकि अगर मुझे पहले से ही पता होता तो मैं तो लिखती ही नहीं।
हम्म। पहली बार ये आपके पास में ऐसा नोटिस आया हुआ है।
हाँ, नोटिस नहीं, नहीं ऐसा नहीं है। उससे पहले भी एक दो बार इस तरह से परेशान करने के लिए नोटिस मुझे भेजे जाते रहे हैं।
हम्म
मेरे गीत जो है वही होते हैं मुद्दों के गीत, तो लोग परेशान हो जाते हैं। लेकिन हाँ, ये पहली बार हुआ है कि पूरा एकदम पुलिस जो है पहले मेरे ससुराल पहुंची। और मैं ये बात इसलिए भी बोल रही हूँ क्योंकि मेरी शादी को अभी आठ महीने हुए हैं और आप, आप समझ रही हैं ना, हम यूपी बिहार से आते हैं, वहाँ पे कितनी बड़ी बात हो जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ बिल्कुल।
और वहाँ पे मेरे ससुर जी अकेले रहते हैं, वो कितना पर, वो सुबह सुबह ही कॉल करके पूछ रहे थे बेटा सब कुछ ठीक तो है, परेशान नहीं होना और ये सारी चीज़ें, तो वो परेशान हो रहे हैं। और फिर वहाँ से जब इनको नहीं बात बनी, उनको लगा कि नहीं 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 अभी तो ये लोग ठीक से नहीं डरे होंगे, तो यहाँ दिल्ली भी पहुँचा है दबाव बनाने के लिए, है ना, तो ये सारी चीज़ें कर रहे हैं।
क्या आपका अगला कदम क्या होगा? आपका सीजन टू आया, नोटिस आ गया, अब आप क्या जवाब, किस तरीके से जवाब देंगी?
नहीं नहीं, वो जवाब तो मैं मेरे वकील से बात करने के बाद ही दे पाऊंगी। बाकी अगर ये बात रही कि डरा दिया धमका दिया तो अब रुक जाएगी, तो ये तो नहीं होने वाला, वो कभी भी नहीं हुआ था। जब मैंने UP में का बात सीजन वन इलेक्शन के टाइम पे, चाहे वो नहीं होगा, वो तो मैं नहीं रुकूंगी। बाकी हाँ, ये नोटिस और ये सारी ये जो कानून कानूनी कार्रवाई और ये सारी जो चीजें होती हैं वो मैं अपने वकील से बात करके।
एक आखिरी सवाल का जवाब मैं चाहूंगी और चाहूंगी कि आप दर्शकों को भी दे पाएं। आप जब गाना गाती हैं, चाहे इलेक्शन के टाइम हो, ये सीजन टू हो और तमाम जो आपने गाने गाए हैं, कहते हैं कि नहीं एक पक्ष का साइड लेती हैं और एक पक्ष को आप बिल्कुल टारगेट कर देती हैं, तो इसका जवाब आज आप हमें दे दीजिए, क्या ऐसा कुछ होता है या ऐसा आपको टारगेट बना दिया जाता है?
बिल्कुल ऐसा नहीं है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। और रही बात कि एक पक्ष को दूसरे पक्ष को, मैं बिल्कुल निष्पक्ष तरीके से जनता की बात रखने की कोशिश करती हूँ। आप अगर मेरे गीत सुनी होंगी तो मैं चाहे यूपी हो चाहे बिहार हो चाहे कोई भी मुद्दा हो, मैं प्रयास करती हूँ कि मेरे गीत हैं। बाकी हाँ, सवाल सत्ता से ही पूछा जाएगा। उत्तर प्रदेश में अभी भाजपा की सरकार है तो उनको लगता है कि नहीं ये तो एंटी बीजेपी है और ये सारी चीज़ें, तो जिसकी
ऐसा कुछ नहीं है, जो सत्ता में है उसी से सवाल,
हाँ बिल्कुल वही बात की जो सत्ता, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, जो सत्ता में है सवाल उसी से पूछा जाएगा।
ना किसी के पक्ष में ना किसी के विपक्ष में। तो सवाल पूछा और गाने के जरिए पूछा, लेकिन नोटिस आ गया है। नेहा इस वक्त हमारे साथ थी और नेहा का साफ साफ ये कहना है कि जब शुरू करी थी ये दौड़ तब कमिटमेंट किया था खुद से और लोगों से कि सच के साथ रहूंगी, सच के साथ हूं और हर सवाल का जवाब देने के लिए उतनी ही मजबूती के साथ खड़ी हूं जितनी मजबूती के साथ अपने गाने के माध्यम से लोगों के बीच अपने भाव रखती हूँ और उनके साथ खड़ी रहती हूँ। कैमरा पर्सन सुनील के साथ मैं श्रद्धा चतुर्वेदी, टीवी नाइन।